चैप्टर नंबर तीन एंड चार आपके लिए सबसे ज्यादा सरल होने के साथ साथ बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर्स में से एक है, क्योंकि छोटा चैप्टर होते हैं, तीन और चार बहुत ही ज्यादा छोटे रह गए हैं, कैलकुलेटिव चैप्टर रहते हैं, सरल आपको कैलकुलेशन करनी पड़ती है, सिंपल तरीके से आप लोग सीख जाते हैं और बहुत बढ़िया आपके चैप्टर्स होते हैं। ये चैप्टर्स ऐसे होते हैं कि हर एक स्टूडेंट इस चैप्टर्स को सीख सकता है, चैप्टर नंबर तीन एंड चार। और मैं आपके लिए लेके आया हूं चैप्टर नंबर तीन एंड चार के अंदर दस ऐसे सवाल, दस ऐसे महत्वपूर्ण सवाल जो आने वाले Board Exam के लिए सबसे ज्यादा आपके पूछे जाते हैं और सबसे ज्यादा आपको फायदा करने वाले। यदि आपने चैप्टर नंबर तीन और चार पहले कंप्लीट कर रखा है और ये दस क्वेश्चन अगर आप देख लेते हैं, लगा लेते हैं, तो फिर आपको दोबारा चैप्टर नंबर तीन और चार नहीं देखना पड़ेगा, इतना तो मैं कह सकता हूं। एंड हेलो प्यारो, स्वागत है आप सभी का XPclasses में। मेरा नाम है मुकुंद और हम लोग देखने वाले हैं चैप्टर नंबर तीन और चार के अंतर्गत दस सबसे ज्यादा मोस्ट Important Questions जो आपके 2024 एग्जाम में आने वाले हैं हंड्रेड परसेंट तरीके से। यदि आप ये क्वेश्चन लगा लेते हैं, देख ले जाते हैं और हर एक सवाल को अटेम्प्ट करते हैं, तो मैं आपसे कह सकता हूं कि आप अपने आने वाले Board Exam में जरूर से जरूर फोड़ के आएंगे। तो चलिए ज्यादा देर नहीं लगाते हुए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ, जो कि आपका सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और आप अच्छी तरीके से ये बात जानते हैं कि आपके एग्जाम में मैथ के अंतर्गत एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालने के लिए आठ नंबर का एक सवाल आने ही आने वाला है, तो इस सवाल को छोड़ा ही नहीं जा सकता। ये देखिए, ये वाला सवाल सबसे ज्यादा पूछा गया है। एक्स वाई जेड वैल्यू निकालने के लिए, समीकरण हल करने के लिए बहुत सारे सवाल पूछे गए और उन बहुत सारे सवालों में भी ये वाला पर्टिकुलर सवाल आपसे कई कई बार पूछा गया है। बहुत ही बढ़िया सवाल है। Three x minus two y plus three z बराबर आठ, two x plus y minus z बराबर एक and four x minus three y plus two z बराबर फोर करके। ये देखिए कितनी बार पूछा गया सवाल है। दो हज़ार तेईस में तीन बार पूछा गया, दो हज़ार बाईस में दो बार, दो हज़ार बीस में दो बार, दो हज़ार उन्नीस में एक बार, दो हज़ार अठारह में दो बार। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में इसका आंसर बताइएगा। Top 10 क्वेश्चन के अंतर्गत ये आपका पहला क्वेश्चन हो गया। बढ़िया तरीके से स्क्रीनशॉट लीजिए और आगे हम लोग इसी तरीके से क्वेश्चन देखने वाले हैं जो आपके आने वाले Board Exam के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर दो की अगर मैं बात करता हूं तो इस प्रकार से ए दे दिया और आपको सिद्ध करने के लिए कह रहा है ए इंटू एडजॉइंट ए बराबर डिटर्मिनेंट ऑफ ए आई तथा ए इनवर्स भी ज्ञात कीजिए। कई कई बार ये सवाल पूछा गया, आप लोग देख पा रहे हैं। दो हज़ार तेईस के दो पेपर में ये पूछा गया है, दो हज़ार बाईस में पूछा गया, दो हज़ार बीस में पूछा गया, उन्नीस के दो पेपर में, सत्रह, सोलह, पंद्रह, हर बार ये क्वेश्चन आपसे आठ नंबर में पूछा ही पूछा जाता है और बहुत ही बढ़िया सवाल है। अच्छी तरीके से इस सवाल को लगाइएगा, अटेम्प्ट कीजिएगा और बढ़िया तरीके से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर तीन, अब इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हर एक सवाल का स्क्रीनशॉट आप लेके चलिएगा और मुझे कमेंट्स में बताना दस में से आप कितने सवालों को लगा सकते हैं। दस में से आपके पूरे के पूरे Top 10 सवाल बनने चाहिए, आपको बढ़िया तरीके से तैयारी आपकी चल रही होगी। तो तीसरे सवाल की अगर मैं बात करता हूं तो सिद्ध कीजिए कि आव्यूह ए समीकरण ए स्क्वायर माइनस का five a plus seven i बराबर जीरो को संतुष्ट करता। इस तरीके के काफी सवाल आते हैं और काफी सवाल पूछे भी गए हैं, तो बहुत ही बढ़िया सवाल है।
इसकी सहायता से ए इनवर्स ज्ञात करने के लिए कह रहा है। अब देखिए 2023 में, 22 में, 20 में, 19 में, 18 में कई कई बार सवाल ये पूछा गया है और किस सेट में कब पूछा गया है ये भी मैंने आपको यहाँ पर दिया है। तो स्क्रीनशॉट लीजिए, मुझे बताइए कि ये सवाल आपसे बनेगा कि नहीं बनेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। देखिए ये अच्छा सवाल है, एनसीईआरटी का भी सवाल है ये। ए इनवर्स आपको दिया और बी दिया, आपको निकालना है बी इनवर्स ए इनवर्स का मान, आपको निकालना है बी इनवर्स और ए इनवर्स का मान। 2022 में पूछा गया सवाल है, सेट सात में पूछा गया था आठ नंबर का, और 2024 में आने की पूरी पूरी संभावना है इस सवाल की। अच्छा सवाल है, बढ़िया तरीके से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर चार, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ। इस शानदार सवाल को देखिए, और 2023 में और 18 में, हाल फिलहाल में अगर मैं बात करूं तो इस ये आपका क्वेश्चन अच्छी तरीके से पूछा गया। 2023 में आपका पूछा गया, 2018 में पूछा गया। तो इस सवाल को देखेंगे और अच्छी तरीके से इस सवाल को लगाइएगा। बढ़िया सा सवाल है, ए तथा बी सिद्ध करके दिखाना आपको, ए बी का होल इनवर्स बराबर B inverse and A inverse. Top ten question के अंतर्गत मैं आपको पांच सवाल बता चुका हूं और मुझे बताइएगा आप इन पांच में से आपसे कितने कितने सवाल बने, क्या पूरे के पूरे पांच बन गए? बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर छह देखेंगे। देखिए ये सवाल भी बहुत ही ज्यादा खास है, इंपोर्टेंट है। आव्यूह ए को सममित आव्यूह तथा विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में व्यक्त करने के लिए कह रहा है। 2022 में और 20 में पूछा गया सवाल है ये वाला। और आव्यूह विधि, आव्यूह को सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में आपको बताने के लिए ये सवाल पूछे जाते हैं कई बार, ठीक है। इस सवाल को आपको बढ़िया तरीके से देखना है और आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है कि सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह, विषम सममित आव्यूह के अगर हम लोग योगफल की बात कर रहे हैं तो योगफल के रूप में आप कैसे लिख सकते हैं? तो अगर मैं बात करूं योगफल के रूप में आप लिख सकते हैं, जो हमारा फॉर्मूला बनता है वो होता है one upon two A plus A dash plus one upon two and A minus A dash करके। तो ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूले की मदद से, इस फॉर्मूले की मदद से हम लोग योगफल के रूप में सममित आव्यूह और विषम सममित आव्यूह के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर छह हो गया जो कि 2022 में और 20 में पूछा गया ये वाला सवाल। अच्छा सवाल है, बढ़िया तरीके से देखिएगा, स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा हर एक सवाल के लिए। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर सात की अगर मैं बात करता हूं तो ये एनसीईआरटी का सवाल पूछा गया है जो कि 2023 में पूछा गया है। 2023 में ये सवाल पहली बार पूछा गया है और सेट नंबर पांच में पूछा गया है। अच्छा सवाल है, बढ़िया सवाल है। ए का मान, बी का मान और सी का मान दिया है, आपको डी का मान ज्ञात करना है ताकि आप बता सकें C D minus A B बराबर जीरो। सवाल सिंपल है, कोई ज्यादा कठिन सवाल नहीं है और टॉप टेन में ये आपका सातवां सवाल हो गया। इस सवाल को बढ़िया तरीके से देखिएगा, अच्छी तरीके से लगाइएगा, बढ़िया तरीके से अटेम्प्ट होना चाहिए आपको ये सवाल। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर आठ आपका मोस्ट इंपोर्टेंट, मुझसे आप गारंटी ले सकते हैं ये सवाल आपके पेपर में आने ही आने वाला है। यह सवाल आपके पेपर में रखा ही रखा मिलेगा। आपको कह रहा है ए तथा बी दो व्युत्क्रमणीय आव्यूह कोटि एन के हैं, तो सिद्ध करके आपको बताना है ए बी का होल इनवर्स बराबर बी इनवर्स ए इनवर्स। 2023 में, 22 में, 20 में, 18 में हर बार पूछा गया सवाल है और आपके आने वाले 2024 एग्जाम के लिए ये सवाल आपको हर हाल में मिलने वाला है। तो बढ़िया तरीके से इस सवाल को देखिएगा। एनसीईआरटी की थ्योरी है, एनसीईआरटी में प्रमेय करके ये दिया हुआ है, अच्छी तरीके से वहां लगाया गया है, मैंने भी आपको बढ़िया तरीके से बताया हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। क्वेश्चन नंबर 8 में सवाल का बढ़िया तरीके से स्क्रीनशॉट लीजिए। आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। अच्छा, बढ़िया सा सवाल है ये वाला भी, 2022 में और 18 में ये सवाल पूछा गया है और चैप्टर नंबर 3 में एनसीईआरटी में 3.2 के अंतर्गत का ये सवाल पूछा गया है। ठीक है, तो बढ़िया सा सवाल है, अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। 22 और 18 में पूछा गया, हाल फिलहाल में 24 में आने की पूरी पूरी संभावना है। आपके पास ए दिया है zero minus tan alpha by two upon N दिया है टेन अल्फा बाई टू जीरो करके, आपको ये चीज सिद्ध करके बतानी। सवाल आपका सिंपल है, कोई ज्यादा कठिन सवाल नहीं है। तो हम लोग सेकंड लास्ट सवाल पे आ चुके हैं, नौवां सवाल और आखिरी सवाल आपके पास ये रहने वाला है क्वेश्चन नंबर 10। बढ़िया तरीके से इस सवाल को भी देखिए और टॉप 10 सीरीज के अंतर्गत ये आपका 10वां सवाल रहने वाला है चैप्टर नंबर 3 और 4 को। चैप्टर नंबर 3 और 4 बढ़िया तरीके से तैयार कीजिएगा, बहुत ही सिंपल चैप्टर रहते हैं, कोई ज्यादा दिक्कत रहते नहीं है। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करूं तो भी ये आपका 2022 में पूछा गया एक बार सवाल है, एनसीईआरटी का सवाल है, एक्स का मान निकालने के लिए कह रहा है और सिंपली आपको गुणा करना है और बढ़िया तरीके से आप इस सवाल को सॉल्व कर पाएंगे। आप मुझे बताइएगा इन टॉप 10 क्वेश्चंस में से आपसे कितने बने। यदि आपने 10 के 10 सवालों को फोड़ दिया है तो आने वाले एग्जाम में आप बिल्कुल फोड़ के आने वाले हैं। अपनी तैयारी को बढ़िया बनाए रखिएगा। मैंने सिलेबस आपको कंप्लीट करके दिया हुआ है, तो आप प्लेलिस्ट में अपना कंप्लीट कोर्स देखते जाइएगा, नोट्स बनाते जाइएगा। और हम लोग टारगेट रखते हैं 1000 लाइक्स का। 1000 लाइक आपको कराने हैं। यदि आप 1000 लाइक करा देते हैं तो मैं इस टॉप 10 क्वेश्चंस के लिए आपको वीडियो सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करके दूंगा। बस 1000 लाइक, ज्यादा मेरी इच्छा नहीं है, ज्यादा मैं आपसे कह नहीं रहा हूं। तो यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मिलेंगे हम लोग इसी प्रकार के एक अन्य वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, आगे बढ़ते रहिए।